अगर आपके शरीर में आयरन की कमी हो गई है, तो आप पिस्ता का सेवन इन चार तरीकों से कर सकते हैं, पिस्ता पोशक तत्वों से भरपूर होता है, आपको बता दी कि 100 ग्राम पिस्ता में 10 ग्राम फाइबर, 20 ग्राम प्रोटीन और 1025 ग्राम पोटेशियम होते हैं, इसके अलावा पिस्ता में आईरन और विटामिन C भी अधिक मात्रा में पाए जाते हैं. इतना ही नहीं. पिस्ता मेगनीशेयम और विटामिन B6 का भी अच्छा सोर्स है. पिस्ता खाने से पेच से जुड़ी दिक्कते दूर होती हैं. इतना ही नहीं. पिस्ता होट हेल्थ के लिए अगर आप रोजाना पिस्ता खाएंगे तो इससे हटे और मानस्पेशियों को भी मजबूत मिलेगी आईरन की कमी पूरा करने के लिए भी आप पिस्ता का सेवन कर सकते हैं दरसल पिस्ता में अधिक होता है जो खून की कमी को पूरा करने में मदद करता है आरोग्य दाइट औ को पूरा करने के लिए आप पिस्ता का सेवन भून कर कर सकते हैं इसके लिए आप एक पैन में चार या पांच पिस्ता रोस्त कर लें आप इनका सेवन रोज शाम को स्नेक्स की रूप में कर सकते हैं अगर आप रोजाना भून कर पिस्ता खाएंगे तो इससे आईरन और हीम ग्लोबिन का स्तर बढ़ेगा, पिस्ता खून की कमी और अनीमिया की लक्षनों को भी दूर करते हैं, इसे भी देखे अक्रोट और पिस्ता खाने से शरीर को मिलेंगे ये पांच फायदे, इस तरह करें डायत में शामिल, नमबर दो, खीर में डाल कर खाएं पिस्ता, अगर आ आयरन की कमी दूर हो जाएगी, इससे आपको दूद के भी पोशक तत्वा मिलेंगे और आप स्वस्त महसूस करेंगे, नमबर तीन, दूद में उबाल कर खाएं पिस्ता, शरीर में आयरन की कमी होने पर आप पिस्ता को दूद की साथ मिला कर भी खा सकते हैं, इसके लिए आ पिस्ता डालें, आप इसे अच्छी तरह से उबाल लें, फिर आप इस दूद को पी सकते हैं, आप पिस्ता वाले दूद का सेवन सुबह या शाम की समय कर सकते हैं, अगर आप रोजाना पिस्ता का दूद पेंगे, तो इससे आयरन की कमी धीरे धीरे दूर होने लगेगी, पिस्ता नहीं खाना है, तो आप भीगे हुए पिस्ता खा सकते हैं, इसके लिए आप पानी में 5 या 6 पिस्ता रात भर के लिए विबो कर रख दे, सुबह खाली पेज इन पिस्ता का सेवन करें, रोज सुबह भीगे पिस्ता खाने से शरीर सभी पोशक तथों को आसानी से और शोशित कर लेता है, इससे आपको परियाप्त मात्रा में आयरन और प्रोटीन मिलेगी, जिससे आयरन और हीमोग्लोबिन का स्तर बढ़ेगा, और वीडियो अच्छा लगे तो, वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताक हिंद वंदे मातरम